5वी रीजनल इंडस्ट्रीज कांन्क्लेव रीवा में हुआ। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि अभी तक madhyapradesh में दो दशमलव चार पाँच लाख करोड़ का निवेश मिला है और तीन लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार मिला है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा, प्रदेश सरकार अपने गठन के साथ ही लगातार madhyapradesh के औद्योगिक निवेश और रोजगार की दिशा में लगातार काम कर रही है। हमारे हर युवा के हाथ को काम मिले, इसीलिए सभी सेक्टर में समान रूप से काम कर रहे हैं। खासकर के हमारे IT का सेक्टर हो या एमएसएमई उद्योग का सेक्टर हो, हैवी इंडस्ट्रीज से लेकर फूड इंडस्ट्रीज तक सभी क्षेत्रों में लगातार रोजगार निवेश के अभियान में हम लगे हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि रीवा महत्वपूर्ण अंचल है जो विंध्य और बुंदेलखंड को जोड़ते हुए विकास के लिए एक नया कीर्तिमान बनाएगा।
madhyapradesh सरकार अपने गठन के साथ ही लगातार हमारे अपने madhyapradesh को औद्योगिक निवेश और रोजगार की दिशा में लगातार युवाओं को अवसर मिले, हमारे हर युवा के हाथ में काम मिले, इसलिए सभी सेक्टर में समान रूप से काम कर रही है। खास करके हमारे लिए IT का सेक्टर हो या एमएसएमई उद्योग का सेक्टर हो, हेवी इंडस्ट्री का सेक्टर हो, खनिज और वन संपदा से लगा करके फूड इंडस्ट्री तक सभी क्षेत्रों में लगातार रोजगार निवेश के अभियान को हमने लगाया हुआ है। तेईस तारीख को हमारी 5वी रीजनल इंडस्ट्री कांन्क्लेव रीवा में होने वाली है। हमने अपनी रीजनल कांन्क्लेव रीवा में करने के लिए तीन दिन पहले ही हमने एयरपोर्ट का शुभारंभ किया है, जो विंध्य और बुंदेलखंड को जोड़ते हुए विकास के लिए एक नए कीर्तिमान बनाएगा।
आप देख रहे हैं dakhalnews.